एलो गईज तो State Bank of India दे रहा है आपको 5 लाख रूपए तक का लोन तो आपको ये लोन के लिए आपको चेक करना है कि आप इस लोन के लिए eligible हो या नहीं हो तो आपको सबसे पहले एक message करना पड़ता है जिस पे आपको सबसे पहले type करना है PAPL फिर आपको इसके पीछे आपक बेंक एकाउंट का 4 digit नमबर लिखना है फिर आपको एक नमबर मेशेज करना इजो नमबर है 567676 तो आपको इस नमबर पर ये message करना है फिर message करने के बाद अगर आप इस लोन के लिए eligible हो तो आपको एक message आजा एगा कि आप इस इस loan के लिए eligible नहीं हो तो भी आपको एक message आएगा कि आप इस loan के लिए eligible नहीं हो तो अगर आप इस loan के लिए eligible होते हो तो आपको आगे का process आप State Bank of India की official website पर जाके देख सकते हो या तो फिर आप आपके nearest में जो भी State Bank of India की branch से आप वहाँ से भी कर सकते हो तो मेरा तो यह है क कि मैंने अभी तक कोई भी State Bank of India में मेरा account नहीं कुला है तो इसलिए मैं इस loan के लिए eligible नहीं हो और apply भी नहीं कर सकता तो अगर आपके पास यह State Bank of India का bank account है तो आप इस loan को apply कर सकते हो और मैं apply नहीं कर सकता इसलिए इसके ओपर मैं full tutorial वीडियो भी नहीं बना सकता हो तो दो दोस्तों उमीद है कि आपको यह loan मिल सकता है और दोस्तों इस loan की सबसे खास बात यह है कि अगले 6 महीने तक आपको कोई भी इसमें ब्याज नहीं देना है कोई भी आपको interest नहीं देना है फिर 6 महीने के बाद जो आपका बाद में जो interest रहेगा आपका पर मंत 10% interest रहेगा तो बस यह इस loan के बारे में जानकारी थी आपको यह वीडियो कैसे लगाए आप निचे कमेंड में जरूर बताना और इसके बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो आप निचे कमेंड में लिखकर पूछ सकते हो तो बस दोस्तों फिलाल के वीडियो में इतना ही तब तक क लिए जैहिन वंदे मात्रम